Good morning friends, आज का हमारे जो अजिर्टा है, बात परेने का नहीं कुंदा है, Quality Management System में, Quality Management System के दो main pillar होते हैं, एक pillar होता है QC, QC को पुखते हैं Quality Control, और QA, QA means Quality Assurance, तो आज जो हम बात करेंगे, स्रे QC के भी शहर्ट बात करेंगे, हमारे पास points कुछ होता है, QC कुछ responsibilities होता है, उसको हम देखने में, सबसे पहले बात है, Quality Control Match, Product Oriented होता है, Product Oriented के काम अफ़ता होता है, Product से Related ही काम करता है, लेकर, Product को हर Deficiency से, effect से बचाता है, इसी लिए हम इसको Product Oriented रवते हैं, दूसरा है Master of Measurement, जो किश्ची बदापन का होता है, Master होता है किसका, Measurement ना और Validation का, Validation का मतलब होता है, कोई भी Product हमारा बनता है, बन चुका है, उसको सही तरीके से Pasting करना, Inspection करना, और उसका मुन लियांतन जोए उसको हम Validation करते हैं, Master होता है, किसी जो होता है, Master किसा होता है, एक को Measurement का, Measurement का हार तरीके से उसको Measurement काना जी है, अब दूसरा उसको Validate करना जी है, तीसरे बाता है, इसमें प्राइंट में लिया है Reactive का, कि कोई चीज होने के बाद, इतना ज्यादा Active है है अपनी प्रोटक्ट को लिएजा, वह परदनी सीवर रहता है, 14, चौज़फ़ तरीस प्र SCADA कि जीए, फ्रोब्लम होने से पहले, वह अपन प्रोइस को जे खर्त रहता है, जब प्रोप्समे के बादेही हूँ, पाट को सस्पेक्टिव नजट से देखता है उसको करते हैं फाइंट्स अब डिए चौदर पाइंट्स डिए जो उसके लिए डेली चेक पॉइंट्स होता है वह उसको review करता है, उसको बाच करता है, कि हमने कहां तक अपने target को हमारा जो activities है, उसको हमने achieve किया, अगर हिंदे में बात करूं मैं quality inspector की, जै quality controller की, इसका मतलब बाल की खाल नहीं कहने वाला, मतलब meter को सही proper परीके से inspect करना है, अपने line को smooth रखने वाला, अपने area को defectless, यानि गोस रहित बनाने वाला होता है, और हर समस्या को धहराई में जाकर, उस समस्या को फत्र करता है, उसको quality controller करते हैं, या inspector करते हैं, Thanks for today, over.